वीणा दास, जन्म 1911, निधन 1986। बंगाल की भारतीय krantikari और राष्ट्रवादी महिला थी। 6 फरवरी 1932 को उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय के एक दीक्षांत समारोह में अंग्रेज क्रिकेट कप्तान और बंगाली गवर्नर स्टैनली जैक्सन की हत्या का प्रयास किया था। वे सुप्रसिद्ध ब्रह्म समाजी शिक्षक बेनी माधव दास और सामाजिक कार्यकर्ता सरला देवी की पुत्री थीं। वे Saint John Diocesan Girls Higher Secondary School की छात्रा रहीं। Bina Das कोलकाता में महिलाओं के संचालित अर्ध krantikari संगठन छात्री संघ की सदस्या थी और इसके लिए उन्हें नौ वर्षों के लिए सख्त कारावास की सजा दी गई। सन 1932 की 6 फरवरी को कलकत्ता विश्वविद्यालय में समावर्तन उत्सव मनाया जा रहा था। बंगाल के अंग्रेज लाट सर स्टैनले जैक्सन मुख्य अतिथि थे। उस अवसर पर कुमारी वीणादास जो उपाधि लेने आई थी ने गवर्नर पर गोली चला दी। गोली चूक गई, गवर्नर के कान के पास से निकल गई और वह मंच पर लेट गया। इतने में लेफ्टिनेंट कर्नल सुहरावर्दी ने दौड़कर वीणादास का गला एक हाथ से दबा लिया और दूसरे हाथ से पिस्तौल वाली कलाई पकड़कर सीनेट हाल की छत की तरफ कर दी। फिर भी वीणादास गोली चलाती गई, लेकिन पांचों गोलियां चूक गईं। उन्होंने पिस्तौल फेंक दी। अदालत में वीणादास ने एक साहसपूर्ण बयान दिया। अखबारों पर रोक लगा दिए जाने के कारण वह बयान प्रकाशित न हो सका। वीणादास को 10 साल कारावास का दंड मिला था।